हेलो फ्रेंड्स, java प्रोग्रामिंग के वीडियो लेक्चर की इस सीरीज पर आज हमारा लेक्चर नंबर 49 है और हम यहाँ पर increment और decrement ऑपरेटर की वर्किंग प्रोसेस को क्या कर रहे हैं, समझ रहे हैं। तो इसे समझने के लिए ही हमने एक लास्ट लेक्चर में आपको एक एग्जाम्पल को क्या बोला था, सॉल्व करने के लिए बोला था और ये कहा था कि इसका आउटपुट क्या और क्यों आकर डिस्प्ले होगा, आपको क्या करना है, चेक करना है। तो देखो हमने क्या करा था कि प्री increment में प्लस प्लस ऑपरेटर को क्या करा था, समझा था, और पोस्ट में भी क्या करा था लास्ट लेक्चर में, प्लस प्लस को समझा था। अच्छा, x की वैल्यू कितनी चल रही है, 12 चल रही है। तो चलो हम चेक करते हैं, निकाल कर देखते हैं कि कितना आउटपुट आना चाहिए। अच्छा देखो यहाँ पर जो आपने x लिया है, x की वैल्यू कितनी ली, 1 2, और फिर आपने लिखा y equal to x minus minus. तो देखो ये कौन सा increment चल रहा है, post increment, post decrement sorry. तो पोस्ट decrement में क्या होगा, बाद में decrement, बाद में decrement का मतलब पहले क्या होगा, असाइनमेंट। तो पहले y में असाइन होने के कारण y की वैल्यू कितनी हो जाने वाली है यहाँ पर, 12, ठीक है। और x क्या होगा, खुद में decrement होने के कारण x की वैल्यू अब क्या हो जाएगी यहाँ पर, 11। मतलब इस केस में x की वैल्यू 11 और y की वैल्यू कितनी हो जाने वाली है, 12 आकर डिस्प्ले होना चाहिए। अच्छा ठीक है, अभी हमने क्या लिखा, सिर्फ इतना लिखा प्रोग्राम, और हमने क्या करा, कंपाइल और रन करा। तो यहाँ पर 11 और यहाँ पर आउटपुट 12 आकर डिस्प्ले होना चाहिए 107 नंबर के प्रोग्राम का। हमने इसे कंपाइल करा और क्या करा, इसके बाद रन करा, ठीक है। तो रन करने पर इसका आउटपुट 11 और 12 आकर क्या हो गया है, डिस्प्ले हो गया। लेकिन अब आपने यहाँ पर आगे लिखा y equal to minus minus x, तो अब इस कंडीशन में x और y की वैल्यू क्या आकर डिस्प्ले होगी, इसे क्या करना है हमें समझना है, ठीक है। तो देखो अब आगे क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, y equal to minus minus x, तो x की वैल्यू कितनी चल रही है यहाँ पर, 11 माइनस माइनस x। देखो माइनस माइनस कहाँ पर लगा हुआ है वेरिएबल के आगे, तो इसको क्या बोलेंगे हम, प्री decrement. मतलब पहले क्या होगा, x decrement होगा, फिर क्या होगा, वैल्यू y में असाइन करेगा। तो x की वैल्यू कितनी चल रही है यहाँ पर, 11, तो 11 से पहले decrement होने के कारण x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 10, और 10 ही जाकर किस में असाइन हो जाएगा, y में असाइन हो जाएगा। मतलब x और y दोनों की वैल्यू 10 और 10 आकर यहाँ पर डिस्प्ले होना चाहिए। तो हम चेक करते हैं, हम लिख भी देते हैं यहाँ पर 1 0 और यहाँ पर भी हमने लिख दिया 1 0। अब एग्जाम्पल नंबर 107 को क्या करा हमने, कंपाइल करा और रन करा, तो 1 1 1 2 और 1 0 1 0 यहाँ पर क्या हो गया, आपका आउटपुट आकर डिस्प्ले हो गया। अच्छा अभी पूरी प्रोसेस क्लियर है आपको, है ना, प्री increment, पोस्ट increment और प्री decrement, पोस्ट decrement. यदि आपको क्लियर नहीं है तो आप क्या करो, इस लेक्चर को रिपीट देखो और कुछ एग्जाम्पल्स लेकर क्या करो, इसको समझने की कोशिश करो। और हम एक और एग्जाम्पल यहाँ पर देखते हैं, 108 नंबर का एग्जाम्पल। और इस एग्जाम्पल पर हम ये करने वाले हैं कि आपने क्या करा, X की वैल्यू लिया यहाँ पर एट और यहाँ पर आपने करा plus plus x multiply by plus plus x. तो इस कंडीशन पर यहाँ पर x और y की वैल्यू क्या आकर डिस्प्ले होने वाली है, इस चीज़ को क्या करना है, आपको चेक करना है और समझने की कोशिश करना है। ठीक है, एग्जाम्पल नंबर कौन सा है, ये 108। तो अभी आज के लिए इतना ठीक है, हम नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं इसी एग्जाम्पल के साथ। तब तक के लिए ओके बाय।